हेलो वाटसब गाइस कैसो आप सभी लोग होप करता हूं सब बढ़िया होगी वेलकम बैक टू अनुदे गेंपले वीडियो आफ हाउस फ्लिपर लास्ट एपिसोड में आपने देखा था कि हमें एक कॉंट्रेक्ट मिला था जहां पर आइलेंड पर एक छोटा सा हाउस था व आते हैं वैसे तो मैं भी घर पर हूं मेरे चलते हैं फटाफ़ा फटाप के पास और देखते हैं क्या है सीन ओके यहां पर सबसे पहले तो हम ओंड हाउस यह वाला है मैं इसको बेचने वाला तो हूँ नहीं टूटल लास्ट एपिसोड में हमने यह वाला किया था टर्टल ह आज देखते हैं क्या है सीन वैसे आज मेरा सोच रहा हूँ क्यों ना हम कॉंट्रेक्ट वाला काम कंप्लीट कर दे जान वान्टो लेव इन दे ब्यूटिफुल स्लिट हाउस दे निट सम् क्लीनिंग एन इंटेर डिजैनिंग तो चलो यह वाला टास्क स्टार्ट करते हैं आज कॉर्ट ट्रक बेस काब करेंगे ना कि हम नया गर परचेस करके उसको फुली रिनोविट करेंगे देखते क्या है इनका कहना चलो और न्यू बिगनिंग वेलकम टू आफ फर्स जॉब इ तो यह सब ट्रेश मुझे रिमूफ करना सबसे पहले कि इसमें तो कुछ ज्यादा टाइम लगने वाला है ने क्योंकि अपने पास जो एक गन है वह बहुत ही अच्छी है चलो फटा-फट से मैंने टास्क स्टार्ट कर दिया यहां पर यहां पर भी बहुत सारा कूड़ा है जो मुझे रिमूफ करना है सबसे पहले ओके बेजमेंट तो पूरा का पूरा ही बेजमेंट तो नहीं है पर ग्राउंट फ्लोर पूरा का पूरा कचरा करके रखा है यह लोग ने चलो कोई बात नहीं सबसे पहले बाक्स बाक्स वगेरे सब कुछ है रिमूफ कर देते जो वाली चीज नहीं है वो सब और इसी के साथ अल्मोस्ट मैंने 90% यहां पर cleaning कर दिया है चलो बहुत ही बढ़िया अब बारी है यहां पर clean करने का clean the dirt okay यह रहा ब्रूम फटा फट से start करते हैं cleaning करना यहां पर बहुत ही गंदी हालत पर है यह सब चलो यह वाला रूम हो चुक है अभी बारी है यहां पर all right यहां पर पूरा पूरा मैंने clean कर दिया है इसको open करते हैं चलते हैं फटा फटा फट हूँ okay और सामने आप देख सकते हैं बहुत ही सुन्दर एक beautiful सी जगह है यह और पूरा का पूरा ocean view यहां से दिख रहा है समंदर पूरा का पूरा देख रहा है और यहां पर मैं आ चुका हूँ अंदर फिर से और बहुत कुछ रिनोवेट करना है चलो सबसे पहले तो यह सब डर्ट रिमूव कर देते हैं ताकि थोड़ा सा अच्छा दिखने लगे हाउस के windows को भी clean करना है बहुत कुछ काम है चलो फटा फट से kitchen area भी clean हो गया चलो बहुत बढ़ी है यहां पर क्या है देखते एक बार ओके यहां पर एक bedroom है पर यह भी मुझे बाद में रिनोवेट करना होकर यह शायद से bathroom है ओके wash area भी हमने देख लिया complete अभी यहां पर है सबसे अब्जेक्स के इसमें है यह लैंप मुझे सेल करना है और दो यह कबर्ट मुझे सेल करने ओके अब बारी है मुझे सबसे पहले windows को clean करने गाए तो चलो फटा फट से window clean start करते यहां से ज्यादा time लगने वाला है ने आराम आराम से में कर रहा हूं ताकि अच्छे से clean हो जा की अब बारी है second window की यह थोड़ी बड़ी है और clean होते हैं आप देख सकते हो कि side के house हमें दिखने start हो चुके है चलो फटा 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 से थर्ट विंडो भी clean कर देते हैं इसी के साथ और यह हो गया done अब बारी है यहां की एक window के यह वाला तो complete है यहां से अभ अल्राइट यह हो गया complete clean यह वाली को तो कोई जरुरत है यह दोनों clean already हो चुकी है तो फटा फट चलते आगे और देखते हैं यहां पर क्या करने clean the dirt हो कि सबसे पहले तो यहां पर में decision ले ले दाओ definitely a tv the room feels so empty without it we can also add some decorations a carpet and a few potted plants और यहां पर कहना है a fire could make this room feel more comfortable a large corner electric fire placement मेरे इसाब से यह वाला decision भी सही रखते है ताकि अच्छे से सब हो जाए सबसे पहले यहां पर buy करना होगा एक electric fireplace caramate तो चलो फटा फट से उसको buy करते है color उसका white होगा और इस बार हम totally different रखेगे metal को अगर देते है golden ओके यह वाला बहुत अच्छा लग रहा है color चलो फटा फट से इसको set करते हैं यहां पर इसको लिए आगे चलो यह हो चुक है done फटा फट से इसको on कर देते हैं और इसे के साथ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा look आने लग चुक है अब बारी है दो flower pots छोटे वाले तो चलो एक को मैं यहां पर ही set कर देता हूँ को कि यह एक अच्छा spot है यहां पर एक आ सकेगा और दूसरा वाले को मैं रख देता हूँ यहां पर यह वाला टेबल थोड़ा cross है उसको मुझे straight रखना होगा चलो complete यह हो चुक है अब बारी है दो lamps लेना है मुझे यह वाले कर चलो ready सबसे पहला lamp लगेगा यहां पर और दूसरा वाला लगेगा थोड़ा सा यहां पर चलो और अभी final object है यह वाला एक triangle shape carpet लेना है जिसको मैं place करूगा बिलकुल यहां पर इसे के साथ यह हो चुका भी dirt मुझे show कर रहा है कहीं ना कहीं पर dirt बाकी है तो वह एक बार check कर लेते हैं okay wait शायद यह वाला ही dirt part है okay finally हो चुका है complete और इसे के साथ living room हो चुका है complete अभी एक बार lights on करके देख लेते हैं यह रहा electric switch और सभी lights on हो चुकी है चलते है फटा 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 bedroom में और यहां पर सबसे पर बैड अच्छे से बना देते हैं यहां पर तो कुछ दूसरा काम है है एक बार इसकी भी lights on करके complete चलो क्या बात है bathroom में भी कुछ काम नहीं है सिफ light on कर देते हैं चलते है फटा फट नीचे basement में क्योंकि यहां पर काम तो बहुत ही कम था ओके मैं शायद गलत जगह से अंदर आ चुका हूँ सॉरी गैस यहां से ही मैं आया था पर basement का रास्ता कहां से है ओके यहां से चलो फटा फट चलते हैं नीचे और यह वाले rooms को भी finalize करते हैं यहां पर मुझे सबसे पहले decision लेना का सोना bathroom और यह बोल रहा है कि यहां पर मुझे तो चलो इस बार madam का बात okay कर लेते हैं यहां पर सबसे पहले तो इस सब objects मुझे sell करने होगे यह कुछ काम के है नहीं चलो यह मैंने सपी के सभी sell कर दिये चलो अब बारी है यहां पर यह यह भी सब मुझे sell out करने है यह कुछ काम के है नहीं सब objects यह table भी मैंने remove कर दिये चलो अब बारी है यहां पर floor tiles लगानी है सबसे पहले यह रही tiles यह लोग ना already select करके रखा है तो कोई ज़्यादा attention वाली बात है ने direct हम place कर देगे ओके चलो यह हो चुका है complete अब बारी है काम करते है सबसे पहले दोर को फिर से close कर देते है lights एक बार चेक कर लेते है lights on हो रही है अब बारी है फटा फट से shower plumbing system toilet plumbing system sink और एक sauna glass के सबसे पहले तो shower हम set करेगे अच्छे से all right shower यहां पर अच्छे से set हो जाएगा चलो complete फटा फट इसको unscrew कर देते हैं ताकि अपना shower यहां पर लग जाए चलो यह हो चुका है फटा फट शावर ले ले लेते हैं कि वेट मैंने शायद गलती से shower यहां पर place किया वो मुझे यहां पर place करना था चलो इसको यहां से फटा फट sell कर देते हैं और यहां पर मैं शावर को place कर देता हूँ यह रहा shower plumbing system उसको same यहां पर corner पर place करेगे चलो फटा फट से फिर से कर देते हैं एक बार ताकि अपना काम easy हो जाए अभी यहां पर set करेगे सबसे पहले शार यह रहा glass frame और glass दोनों black रखेगे ताकि कुछ दिखे नहीं फटा फट से चलो assemble करते हैं इसको all right यह मैंने type लगा दिया base भी set हो चुका है अब बारी है shift for shift glass panels को लगाने के और इसे के साथ यह हो चुका है complete all right अब बारी है toilet plumbing system और sink तो toilet को दो यहां पर हम आराम से set कर पाएगे चलो फटा फट से toilet को भी place कर देते हैं यह रहा चलो करते हैं इसको भी install और assemble भी कर देते हैं इसको screw से assemble करना है yes चलो finally यह हो चुका है done अब बारी है sink और sink को तो मैं सोच रहा हूँ क्यों नहीं यहां पर पीछे place किया जाए फटा फट से इसको भी unscrew कर देते हैं ताकि यहां पर sink भी लग जाए all right guys यहां पर sink installation अभी हमें करना है सबसे पहले तो मुझे wood का color change करना होगा ओके चलो फटा फट इसको भी place कर देते हैं यहां पर थोड़ा congested सा रहेगा पर कोई बात नहीं क्योंकि customer requirement ही यह है फटा फट से अभी pipes को भी install कर देते हैं ताकि पानी आना start हो जाए अभी बारी है drainage की और इसे के साथ sink हमारा final start हो चुगा है complete डूर भी open close अच्छे से हो रहा है चलते है next room में और यहां पर मुझे बहुत कुछ प्लेस करना है सबसे पहले तो यह bench है दो bench मुझे लेने है इसमें color में change कर देता हूँ चलो कि first वाला bench आ जाएगा यहां पे second वाला भी यहां पर आ जाएगा चलो सही है अब बारी है corner ओके तो corner को में place कर देता हूँ चलो फटा फट से कि यह आ चुका है यहां पर और second वाले को हम place करेगे यहां पर चलो complete अब बारी है एक heater लगाना है मुझे सबसे पहले इसको में place कर देता हूँ वेट heater के बाद कोई दूसरा object है sona bucket और sona lamp चलो इसका तो को टेंशन नहीं है इसको हम यहां पर corner पर आर्राम से सेट कर देगे चलो और अब बारी है एक bucket की bucket को फिलाल में यहां पर रख देता हूँ side में और इसके बाद final है यह एक lamp और राइट के lamp को में place कर देता हूँ यहां पर corner पर विट corner पर ही लग जाएगा ओके चलो complete इक बार यहां की lights को on कर देते हैं और इसे के साथ यह हो चुका है complete यहां पर tiles different लगानी थी क्या पता ने एक बर यहां पर भी लगा कर देख लेते क्या होता है scene okay चलो यहां पर different tiles थी और यह हो चुका है complete अभी job भी हमार complete हो चुका है चलो client को यह कर फिर से दे देते हैं उनका और देखते भी for after images so let's go all right guys यहां पर first contract हमने complete कर दिया है अभी बढ़ते हैं फिर से अपने office के और और देखते हैं दूसरा contract क्या है हमारे पास so let's go finally guys मैं आ चुका हूँ अपने office पे और देखते हैं दूसरे contract हमारे पास क्या है यह रहा map of the jobs एक house हमने कर दिया complete और यहां पर एक छोटा सा house है man jobs चलो इसमें देखते हैं complete renovation या फिर interior designing तो चलो चलते हैं उस location पे so let's go all right guys मैं आ चुका हूँ finally उस location पे और यहां पर भी same seven rooms with two choice और budget भी same है तो चलो देख लेते हैं क्या है scene सबसे पहलो तो यहां से मुझे trash को remove करना है तो चलो फटा फट से start करते हैं एक के बाद एक trash remove करते हैं और देखते हैं क्या है काम आगे यहां पर trash तो बहुत ही है एकदम हालत खराब हो चुकी है यहां की वैसे house bought time से बन था और new purchase किया यह बंदे ने तो चलो एक बार देख लेते हैं क्या है scene और पता करते आगे चलो complete मैंने almost trash निकाल दिया है सिर्फ अभी छोटा यह दो cement bags और एक wood plug था वो भी निकाल लिया और विट यहां पर उके चलो एक clean है अंदर के side से दिख रहा है तो अंदर भी शायद मुझे trash remove करना होगा चलते हैं अंदर और देखते क्या है scene all right यहां पर अंदर आ चुका हो सबसे पहले तो मुझे trash को remove करना है और trash remove start कर देते हैं और यहां पर new furniture भी रखा हुआ है तो यह सब मैं फिलाल fake ने वाला हून है यह सब काम आ जाएगा okay बाकी का यह जितना भी पूराना सा सामान है वो मैं निकाल देता हूँ लगता है workers ही यहां पर छोड़के गए जब यह house बना रहे थे तभी कोई बात ने फटा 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 हम लोग remove कर देते हैं एक के बाद एक और start करते है रिनो करना है के what should we do about the furniture that's already in the living room leather furnish is stylus let's keep it that we have और new modern extra मेरे सबसे furniture यही रख देना चाहे क्योंकि new है तो कोई ज्यादा tension की बात होगी ने और वैसे यहां की windows clean है तो मुझे clean करने की ज़रूरत है नहीं सबसे पहले यहां पर है white colors हमें paint करना होगा चलो तो start करते painting और उसके बाद वेट यहां पर walls भी शायद modify करनी है क्या मुझे वेट नहीं modify तो तोड़नी तो कुछ नहीं है पर बाकी सब वैसे का वैसे रहने थे सबसे पहले यहां पर floor tiles लगा देते ताकि अपना थोड़ा सा look अच्छा आ जाए फाइनली हमने थोड़ी सी tiles यहां पर लगा दिये floor tiles के start करते इस corridor पर चलो complete यह हो चुका है done अभी देखते हैं ओके यहां पर भी सब जगह पर लग चुकी है तो को tension की बात है नहीं start करते अभी सबसे पहले तो यह लोग को थोड़ी सी tiles भी लगवानी है तो चलो यह देखते कहां पर लगवा तो टोटल 15 लगवानी है 15 तो शायद यहां पर हो जानी चाहिए देखते हैं क्या है सिन तो चलो start करते हैं यहां से लगाना वैसे इस बार यह लोग ने tiles थोड़ी different select किये बहुत ही अच्छी design है premium लुक आ रहा है यहां पर wall tiles finally लग चुकी और यह wall बहुत ही beautiful लग रही है चलो फटा फट से भी next stars देखते हैं कि white class में तो मैं बड़ी bucket ले लेता हूँ फिला लेक और start करते paint करना so let's go कि यह मैंने dip किया brush को और as usual मैं सबसे बहले frames जितनी भी है यहां पर वही मैं paint करूँगा उसके बाद हम direct shift हो जाएगे बड़े वाले पैसेज पर के चलो complete ओल्राइट ग्राइज यहां पर एक window complete हो चुकी अप करते second window को start paint थोड़ा ज्यादा use हो रहा है क्योंकि windows अपने थोड़ी बड़ी है इस बार छोटी windows होती है तो फटा-फट हम इसको खतम कर सकते है तो चलो फटा-फट से start करते है यह सब paint करना और खतम करते है इस job को भी फटा-फट से थाकि new job हमें मिल सके so let's go झाल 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 हमें झाल आप अप आप अ अ आप आप गाइज विंडोस सेक्शन में ने पेंट कर दिया है अब स्टार्ट करते है सबसे मेन पार्ट जो कि है बड़ी-बड़ी वाल्स चलो फटाफट इसको स्टार्ट करते है यहां से सो लेट्स गो आप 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 आ आप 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 झाल झाल फाइनलि गाईज पेंटिंग का काम फ्लेंट काम नैंटि-फाइफ परसंट कर दिया है अब इस इए एक छोटी वोल पैंडिंग है और डॉर स्वेंट लूं सिफ एक थाटरा का है फिलाल तो वाइट पेंट को अभी कुछ जरूरत है ने तो इसको हम सेल कर सकते है आराम से अब बारी है यहां पर कर्टन्स लगाने की तीन कर्टन्स तीनों विंडोस के लिए तो चलो स्टार्ट करते हैं यह रहा कर्टन्स और थोड़ा मैचिंग का रखेगे क्योंकि अच्छा से दिखना भी चाहिए पाइप हमने किया है गुल्डन ब्राउन और कल्टन्स का जो लुक है वो भी थोड़ा डिफरेंट सा होगा ब्राउन शेड में ब्राउन दिखने रहा है थोड़ा हमें कलर कंबिनेशन औरेंज के साइड जाना ह होगा चलो फाइनले मिल चुका है करटन फटाफ़त इसको प्लेस करते हैं चलो यहां पर भी एक मेने प्लेस कर दिया आप बारी है लाश्ट वाले कर्टन की यह भी यहां पर हो चुका है करते है इसको भी फटाफ़त असेंबल आल्राइट यहां पर फर्स्ट कर्टन हमने लगा दिया है अब बारी है सेकेंड कर्टन की इंस्टॉलेशन में ज्यादा टाइम लगता नहीं है इसमें सिफ वर सिफ चार स्क्रू हमें फिक्स करने हैं और इससे बाद कर्टन हमारे हो जाते हैं फिक्स और यह है लास्ट कर्टन चलो इसको भी फटाफट असेंबल कर देते हैं ताकि थोड़ा गेट अप अच्छे आना लग जाए और यह हो चोगा है फाइनली डन अब यहां पर छोटे मोटे चीज मुझे बाई करने होगे सबसे पहले तो डाइनिंग टेबल है इसको थोड़ा सा अच्छे से पीछे शिफ्ट कर देते है आल राइट यह आचुगा है कम्पलीट चलो फाइनली यह लगा दिया है यहां पर और मुझे भी फिक्स करना होगा एक अच्छे से टेबल को चलो सबसे पहले तो यह टेबल में ने लिया और थोड़ा मैचिंग रखेगे हम लोग फरनीचर के साथ कि क्यों ने इसको इस तरह से रखे ताकि अच्छे से सेट हो जाए आल राइट यह हो चुका है कम्पलीट अब बारी है सिक्स चेर्स की कवर रखेगे हम लोग थोड़ा लाइट और वूड रखेगे हम लोग मैचिंग का ही आल राइट गाइज यहां पर चैर्स हमें लगाना है तो चलो स्टार्ट करते हैं एक के बाद एक चैर रखना टोटल सिक्स चैर्स हमें प्लेस करनी होगी इसको करते हैं रोटेट और यह हमने सिक्स चैर्स है यहां पर प्लेस कर दी है अब बारी है दो लैंप्स की अल्राइट लैम्स को भी यहां पर प्लेस कर देते हैं एक यहां पर और एक आ जाएगा यहां पर एक बार लाइट्स को करते हैं और ताकि पता चले कि अच्छा ही दिखा रहा है अब बारी है रग्स और एक फोटो फ्रेम पर उसके पहले मुझे सोफा सेट पूरा इस कर देते हैं यह उठाया और इसको प्लेस करते हैं यह साइड चले बहुत बढ़िया यह वाले रख को प्लेस कर देते हैं यहां पर स्टूल को निकलते थोड़ा सा यहां पर यहां पर आ जाएगी दो चैर्स इसको भी रोटेट कर दे दे ओके फाइनली यहां पर भी लग चुका है कम्पलीट अब बारी है एक रग्स मुझे प्लेस करना हो गए यहां पे के और फाइनल एक लास्ट आइटम है यह फोटो फ्रेम बड़ी साइस का ले लेगे ताकि यह जो वाल एमटी लग रही है यहां की वो लगे नहीं वैसे तो बहुत बड़ा हो रहा है मीडियम साइज एक बार देख लेते हैं कैसा लग रहा है ओके मीडियम साइज बैटर ओप्शन लग रहा है फिलाल चलो यह हो चुका है कम्पलेट अभी देखते हैं दुसरे रूम में हमें क्या क्या करना है वैसे बाथरूम में तो कुछ करना नहीं है बढ़ते हैं यहां पर और यहां पर एक डिशीजन लेना है चलो फटा फट सबसे बहुत लाइट को अन करते हैं लाइट यहां पर है यहां पर कहा जा रहा है we should keep it it's a piece of house history वगेरे वगेरे और यहां पर it's far too big its entire let's replace with some of the actual चलो यह वाला इस बार accept कर लेते sell the objects में मुझे इस अब भी sell करना होगा एक के बाद एक के चलो यह हो चुक है done अब बारी है एक desk objects अब लाने के सबसे पहले एक desk आ जाएगा यहां पर इसके लिए मुझे यह chair को यहां से shift करना होगा यह side पर एक desk को ने covered को shift कर देते यह side बाद में हमनों को इसको अच्छे से place कर देगे no doubt चलो यह रहा desk और इसको मैं place करूगा एक बिल्कुली यहां पर वेट इसके drawers कौन से side होगे यह side है चलो यह मैंने place कर दिये चैर को फिलाल रख देते यहां पर अब बारी है okay मुझे यह वाला जो wall है उसको break करना होगा यह रहा मेरा hammer कर यह वाली wall मुझे break करनी है सबसे पहले चलो एक के बाद इसको break करना start कर दे इसके बाद देखते क्या scene करना है hidden basement all right यहां पर मुझे एक hidden basement दिख चुका है तो शायद इन लोग को भी budget बढ़ाना पड़ सकता है देखते क्या है all right यह हो चुका है complete और finally हमें hidden basement मिल चुका है निकाल लेते हमारी gun ताकि हमें नीचे जाकर जो भी चीज़ complete करनी सबसे पहले remove trash चलो trash को remove करते हैं बहुत ही गंदी हालत में trash trash remove हो चुक है box ही box है यहां पर बाकी का कुछ कुछ सामन दिखने रहा है और यहां पर भी furniture पड़े हुए है बहुत सारे तो यह भी हमें शायद यहां पर renovate करना होगा देखते क्या है सीन वैसे तो budget इनका तो है अभी फिलाल बहुत सारा देखते क्या है सीन आगे चल कर पता चलेगा furniture तो बिल्कुल brand new है तो इसको हम कुछ ने करेगे as it is रहने देगे सिफर सिफर बॉक्स जो है वो हमें निकालना होगा यहां से के चलो अभी है still garage shelf के यह भी मुझे निकालना है और इसी के साथ हो चुका है complete अभी यह वाले boxes सिफर रिमूव करने फटा फट से चलो हो चुका है done अब बारी है यहां पर फ्लोर टाइल्स प्लेस करना है चलो फटा फट अब प्लेस कर देते है यह हो चुका है done अब बारी है side इतना ओके चलो finally हो गया complete अब बारी है यहां पर छोटे मोटे सामान लगाने के सबसे पहले तो इसको हम arrange कर लेते है chairs को फिलाल यहां पर place कर देते हैं दूनों को एक यहां पर यह side पर रख देते हैं और sofa थोड़ा चला जाएगा यह side के चलो complete अब बारी है एक का lamp की तो lamp को चलो यहां पर बीच में place कर देते हैं lights को एक बार on करके देख लेते हैं चलो lights on हो चुकी है finally अब बारी है यह कर यह बहुत बड़ा सा पूल टेबल चलो यह हो चुका है done इसको place करेंगे हम लोग यहां पर फिलाल और उसके बाद item है यह एक छोटा सा टेबल जो यहां पर आराम से आ जाएगी चलो complete यह हो गया done hidden basement हमें मिल चुका है क्या बात है यहां से होगी उसके entrance के यहां पर फिलाल तो कुछ है नहीं यह हो चुका है done और यहां पर job हमारा complete हो चुका है तो चलो देखते है before after images so let's go finally guys यहां पर हो चुका है complete और देखते हैं भी हमरे बस bank balance कितना है 5,2294 बहती बढ़िया तो चलो guys आप hope करता हूँ आप लोग को यह वाला video पसंद आया होगा पसंद आया हो तो like कर दीजिये और channel को subscribe कर दीजिये comments में जरूर बताइए कि आपको कैसा लगा यह video तो चलो मिलता है किसी new episode में तब तक के लिए goodbye have a great day फिसते से शिर्ड़िया तो यह वाला सवरित्व नचलो n फे API किस्वास चलो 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 के लिए कर दो का ओए Gotta बस्सकतफ़ presents है मुष्र क अपकरू आपको act versuchenеньबंदद़ देज़़रये